हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पर। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी वन tucks blouse 50 इंच साइज़ के ब्लाउज की कंप्लीट कटिंग और स्टिचिंग करना। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मीटर फैब्रिक लिया है और इस ब्लाउज का मेजरमेंट आप स्क्रीन पर देख सकते हो। हम इसी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग इस ब्लाउज की कटिंग करेंगे। तो देखिएगा हमारा मेजरमेंट कुछ इस तरह से रहेगा। तो देखिएगा हमें ब्लाउज की कटिंग करने के लिए फैब्रिक को हम इस तरह से बिछाएंगे। जितना भी हमारा चेस्ट है उसे फोर से डिवाइड करेंगे और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन के लिए लेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर कपड़े को इसी तरह से बिछाया है। हमारा चेस्ट है पचास इंच, इसे फोर से डिवाइड करेंगे तो साढ़े बारह इंच और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन के लिए लेंगे। तो हम यहाँ पर चौदह इंच, तो इस तरह से हमने यहाँ पर चौदह इंच चौड़ाई पर कपड़े को इस तरह से डबल फोल्ड करके बिछा लिया है। यहाँ से हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर चौदह इंच पर इस तरह से डबल फोल्ड करके कपड़े को बिछा लिया है। ब्लाउज के बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो ब्लाउज के बैक पार्ट की मार्किंग हम वन साइड से करेंगे और हमारे ब्लाउज की लेंथ है सोलह इंच और एक इंच हम एक्स्ट्रा ले लेंगे। तो यहाँ पर हम सत्रह इंच पर मार्किंग करेंगे और यहाँ से शोल्डर लेंगे हम साढ़े सात इंच के। तो इस तरह से हम यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे। अब हम यहाँ से आर्मोल लेंगे। तो आर्मोल लेंगे हम सात इंच के। तो देखिए मैंने यहाँ पर शोल्डर साढ़े सात इंच के लिए है, क्योंकि मैं बैक पार्ट में नेक को छोटा बनाऊंगी तो इसलिए हम जब भी नेक को छोटा बनाते हैं तो हमें शोल्डर ज़्यादा लेने होते हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पर साढ़े सात इंच लिया है और आर्मोल लिया है सात इंच के, क्योंकि ब्लाउज हमारा हेवी साइज़ का है। और अगर हम यहाँ पर बैक पार्ट में नेक को बड़ा बनाते तो हमें शोल्डर यहाँ पर छः इंच के भी ले सकते थे, लेकिन मेरे ब्लाउज में यहाँ पर बैक नेक छोटा है तो हम यहाँ पर शोल्डर साढ़े सात इंच के ले लेंगे इस तरह से। और यहाँ से आर्मोल लिया है हमने सात इंच का। अब हम चेस्ट का फोर्थ भाग करेंगे तो साढ़े बारह इंच और डेढ़ इंच हम सिलाई मार्जिन के लिए लेंगे। तो यहाँ पर हम चौदह इंच पर मार्किंग कर लेंगे। यहाँ से हम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। अब हम कमर का मेजरमेंट लेंगे। तो कमर है हमारी छियालीस इंच, तो छियालीस को हम फोर से डिवाइड करेंगे तो साढ़े ग्यारह इंच और एक इंच हम प्लेट्स के लिए और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन के लिए। तो यहाँ से भी हम चौदह इंच पर मार्किंग कर लेंगे इस तरह से। अब हम यहाँ से आर्मोल की गोलाई के लिए साढ़े तीन इंच पर मार्किंग करेंगे और यहाँ पर डेढ़ इंच पर, और इस तरह से आर्मोल की गोलाई ड्रॉ कर लेंगे। अब हम नेक की चौड़ाई रखेंगे यहाँ से तीन इंच की और लंबाई लेंगे हम साढ़े सात इंच की। तो इस तरह से हम यहाँ पर एक राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे।
तो देखिए यहाँ से हम हाफ़ इंच पर शोल्डर को डाउन कर लेंगे और तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से हमारे बैक पार्ट की मार्किंग हो गई है। अब हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो फ्रंट पार्ट की मार्किंग हम यहाँ से कर लेंगे और लेंथ लेंगे हम अठारह इंच। यहाँ पर हम एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे फ्रंट पार्ट में और शोल्डर लेंगे साढ़े सात इंच के और आर्म होल लेंगे सात इंच के। इस तरह से हम यहाँ पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और चेस्ट लेंगे हम यहाँ पर भी चौदह इंच पर मार्किंग कर लेंगे इसी तरह से। और कमर भी हमें यहाँ पर चौदह इंच की हम ले लेंगे सिलाई मार्जिन लेते हुए। इस तरह से हम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ से आर्मोल की गोलाई के लिए हम साढ़े तीन इंच पर मार्किंग करेंगे और आर्मोल की गोलाई देंगे हम एक इंच पर। तो इस तरह से हम आर्मोल की गोलाई दे देंगे। यहाँ से नेक की चौड़ाई लेंगे तीन इंच और लंबाई लेंगे हम छः इंच और यहाँ से भी तीन इंच की चौड़ाई रखेंगे। इस तरह से हम यहाँ पर चौकोर बॉक्स बनाकर एक राउंड शेप दे देंगे। इस तरह से हमारे यहाँ से भी हम शोल्डर को डाउन कर लेंगे हाफ़ इंच। इस तरह से हमारे फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की मार्किंग हो गई है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे इस तरह से। तो देखिए मैंने यहाँ पर ब्लाउज की कटिंग कर ली है। अब हम फ्रंट पार्ट में टक्स पॉइंट लगाएँगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर टक्स पॉइंट की चौड़ाई लेंगे साढ़े चार इंच और ऊपर से लंबाई लेंगे ग्यारह इंच। इस तरह से हम टिक लगा लेंगे और यहाँ से भी चौड़ाई रखेंगे साढ़े चार इंच और यहाँ से हम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पर हम डेढ़ इंच पर मार्किंग करेंगे और एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। और यहाँ से हमारा दो इंच का गैप रहेगा। इस तरह से हम तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ पर भी हम एक तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे इस साइड में। इस तरह से हमने यहाँ पर टक्स पॉइंट का निशान लगा लिया है। मैं आपको एक बार और बता देती हूँ कि हमने ये टक्स पॉइंट किस तरह से लगाया है। ऊपर की साइड से हमने 11 इंच पर मार्किंग की है और नीचे की साइड में हमने यहाँ पर साढ़े चार इंच और इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर ली है और यहाँ से हमने डेढ़ इंच पर मार्किंग की है। इस तरह से हम यहाँ पर सीधी लाइन कर लेंगे। ये गैप हमारा दो इंच का रहेगा। इस तरह से तिरछा मिला लेंगे। ये आप देख सकते हो। अब हम ये निशान हम इस टक्स पॉइंट के बराबर में ही हमें यह निशान लेना होता है इस तरह से। तो यहाँ पर हम पॉइंट लगाकर इसे तिरछा मिला लेंगे। तो देखिए हमें यहाँ पर और कोई टक्स पॉइंट नहीं लगाने हैं, सिर्फ एक टक्स ही हमें यहाँ पर लगाना है जो हमने यहाँ पर मार्किंग कर ली है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो कटिंग हम इस तरह से करेंगे। आप देख सकते हो वीडियो में मैं किस तरह से टक्स पॉइंट की कटिंग कर रही हूँ। इस तरह से हमने यहाँ पर टक्स पॉइंट की कटिंग कर ली है।
तो देखिए गाइज़, हम जब भी किसी भी साइज़ का ब्लाउज़ बनाएँगे तो हमारे मेजरमेंट तो अलग रहेगा, लेकिन ब्लाउज़ की कटिंग करने का तरीका यही रहेगा। इस तरीके से हम किसी भी साइज़ के ब्लाउज़ की कटिंग कर सकते हैं, सिर्फ मेजरमेंट ही अलग रहेगा, तरीका यही रहेगा। अब हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो स्लीव की कटिंग करने के लिए मैंने यहाँ पर कपड़े को फोर भाग में बिछा लिया है और स्लीव की लेंथ है साढ़े दस इंच और यहाँ से हमारी स्लीव की चौड़ाई कम रहेगी तो हम यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़ा और जोड़ लेंगे और यहाँ से आर्मोल की गोलाई हम साढ़े तीन इंच पर देंगे और इस तरह से स्लीव की शेप ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ पर हम इस तरह से ये अलग से कपड़ा रख कर जोड़ लेंगे। अब हम यहाँ से इसकी कटिंग कर लेंगे और यहाँ से हम इसका राउंड लेंगे साढ़े दस इंच पर। इस तरह से हम इसकी कटिंग कर लेंगे, अच्छी तरह से कर लेंगे दोनों साइड में से बराबर में मिलाते हुए। तो देखिए हम यहाँ पर स्लीव में दोनों साइड में यह एक्स्ट्रा पट्टियों को इस तरह से रखकर यहाँ पर जोड़ लेंगे और फ्रंट पार्ट के आर्मोल की हम यहाँ से और कटिंग कर लेंगे। इस तरह से हमने यहाँ पर दोनों स्लीव की कटिंग कर ली है। अब हम यहाँ से हुक आई वाली पट्टी कट करेंगे तो आई वाली पट्टी की चौड़ाई रखेंगे ढाई इंच और हुक वाली पट्टी की चौड़ाई रखेंगे डेढ़ इंच। तो इस तरह से हम यहाँ पर दोनों पट्टियों की कटिंग कर लेंगे। गले की पाइपिंग बनाने के लिए हम यहाँ से तिरछी पट्टियाँ कट करेंगे और इनकी चौड़ाई डेढ़ इंच के रखेंगे इस तरह से। और अब इन पट्टियों की कटिंग कर लेंगे। यह कटिंग करने के बाद में हमारे ब्लाउज की कटिंग कंप्लीट हो जाती है इस तरह से। अब हम ब्लाउज की स्टिचिंग करेंगे तो इसके लिए हम सबसे पहले फ्रंट पार्ट को लेंगे और यहाँ से हम इस टक्स पॉइंट की स्टिच करेंगे। तो इस तरह से रखेंगे और यहाँ से हम स्टिच लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर स्टिच लगा लिया है। अब हम इस पॉइंट की स्टिच करेंगे तो इस तरह से हम यहाँ से कॉर्नर से पकड़ेंगे और यहाँ से दोनों को बराबर में मिलाते हुए एक पैर का मार्जिन देते हुए यहाँ से हम स्टिच लगा लेंगे। इस तरह से हमने यहाँ पर यह स्टिच लगा लिया है और आप देख सकते हो कि हम अरे इसमें फ्रंट पार्ट में किस तरह से ये पफ बना है। अब हम इसी तरीके से दूसरे पार्ट में भी ये टक्स पॉइंट की स्टिच कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर दूसरे पार्ट में भी ये टक्स पॉइंट की स्टिच कर ली है। इस तरह से हमारे दोनों पार्ट्स में ये पफ कितना अच्छा बना है। अब हम यहाँ पर आई वाली पट्टी अटैच करेंगे तो इसके लिए हम पट्टी को नीचे की साइड में रखेंगे और यहाँ से हम एक पैर का मार्जिन लेते हुए स्टिच कर लेंगे। अब हम इस पट्टी को इस तरह से फोल्ड करेंगे और इस ऊपर की साइड में रखते हुए यहाँ से हम स्टिच कर लेंगे और एक सिलाई और लगा लेंगे हम एक पैर का मार्जिन देते हुए। इस तरह से हमारी आई वाली पट्टी लग गई है। अब हम हुक वाली पट्टी लगाएँगे तो इस तरह से हम पट्टी को ऊपर की साइड में रखेंगे और एक पैर का मार्जिन लेते हुए स्टिच लगा लेंगे। अब हम पट्टी को इस तरह से फैलाएँगे और यहाँ से फ्रेश स्टिच और लगा लेंगे, जिससे हमारी पट्टी को पलटने में आसानी हो। और इस तरह से हम पट्टी को नीचे की साइड में फोल्ड करते हुए यहाँ से हम स्टिच कर लेंगे। तो देखिए हमारी यहाँ पर दोनों पट्टियाँ लग गई है। अब हम फ्रंट पार्ट में Tux पॉइंट लगाएंगे। तो यहाँ से Tux पॉइंट की चौड़ाई रखेंगे छः इंच पर और लंबाई भी हम छः इंच की लेंगे और यहाँ से हम इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इन Tux पॉइंट को दूसरी साइड में भी कर लेंगे इस तरह से और यहाँ से हम दोनों Tux पॉइंट की स्टिच कर लेंगे। अब हम शोल्डर अटैच कर लेंगे। तो इस तरह से हम दोनों साइड के शोल्डर अटैच कर लेंगे। और यहाँ पर डबल सिलाई लगा लेंगे। अब हम इन पट्टियों को इस तरह से तिरछा रखकर अटैच कर लेंगे। सारी पट्टियों को एक जगह कर लेंगे स्टिच करके। तो इस तरह से हमने यहाँ पर पट्टियों को एक जगह कर लिया है। अब हम इस पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम ब्लाउज के अटैच करेंगे। तो इस तरह से एक पैर का मार्जिन लेते हुए हम इस पट्टी को ब्लाउज के अटैच कर लेंगे। और अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। और यहाँ पर छोटे-छोटे कट लगा लेंगे। अब हम इस पट्टी को इस तरह से नीचे की साइड में करेंगे और यहाँ से हम पाइपिंग लगाना स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए हम पुट को अच्छी तरह से सेट कर लेंगे पेचकस से और इस तरह से हम यहाँ पर इस पट्टी को नीचे की साइड में करते हुए अच्छी तरह से गोल गोल घुमाते हुए हम यहाँ पर पाइपिंग लगा लेंगे।
तो देखिए इस तरह से हमारी यह पाइपिंग लग गई है। अब हम स्लीव को तैयार करेंगे। तो इस तरह से हमने ये जो पट्टियाँ कट की थी साइड में जोड़ने के लिए तो इन पट्टियों को हम इस तरह से रखते हुए यहाँ से हम इनकर जोड़कर स्लीव को पूरा कर लेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर दोनों साइड में इन पट्टियों को जोड़ लिया है। अब हम स्लीव को अटैच करेंगे। तो इस तरह से बीच सेंटर में रखेंगे और यहाँ से एक पैर का मार्जिन देते हुए हम स्लीव को अटैच कर लेंगे इस तरह से। तो देखिए मैंने यहाँ पर स्लीव को अटैच कर लिया है। अब हम स्लीव के बॉटम पार्ट को इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम फोल्ड करते हुए स्टिच लगा लेंगे। इस तरह से स्लीव के बॉटम पार्ट को फोल्ड करने के बाद में हम यहाँ से साइड पर एक पैर का मार्जिन लगाते हुए स्टिच कर लेंगे। और ये स्टिच करने के बाद में हम नीचे की पट्टी फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हम फोल्ड करते हुए पूरी पट्टी पर स्टिच कर लेंगे। नीचे की पट्टी फोल्ड करने के बाद में हम यहाँ पर फिटिंग की मार्किंग करेंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर फिटिंग की मार्किंग कर लेंगे और यहाँ से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पर हम स्टिच लगा लेंगे। इसी तरह से हम दूसरी साइड में भी फिटिंग की मार्किंग करके दूसरी साइड में भी हम स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे ब्लाउज की स्टिचिंग कंप्लीट हो जाती है। आपको ये ब्लाउज कैसा लगा कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
गाइस हमारा ये ब्लाउज सिलकर तैयार हो गया है, आप देख सकते हो।
वीडियो देखने के लिए thank you.